तो गाइस आप लोगों में से बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो कि second hand phone खरीदना चाहते हैं या फिर आप लोग खरीद चुके होंगे, लेकिन आप लोग second hand phone purchase तो कर लेते हैं, लेकिन उसमें सबसे बड़ी प्रॉब्लम ये है गाइस कि हम लोग उस फोन को चेक कर भी लेते हैं, लेकिन फोन को परचेस करने के बाद कोई ना कोई प्रॉब्लम हम लोगों को देखने के लिए मिल ही जाता है। तो मैंने सोचा कि क्यों नहीं इसके ऊपर एक डिटेल वीडियो बनाकर आप लोगों को बताया जाए कि आप लोग अगर second hand phone खरीदना चाहते हैं तो आप लोग उस फोन को चेक करने में कौन कौन से प्रोसेस को अपना सकते हैं। तो गाइस वीडियो थोड़ा सा लंबा होने वाला है क्योंकि इस वीडियो में मैंने स्टार्ट से लेकर एंड तक आप लोगों को फुल चेकिंग का प्रोसेस बताया है कि आप लोग second hand phone खरीदने के समय आप लोग किन किन चीज़ों का टेस्ट कर सकते हैं। तो अब चलिए हम लोग वीडियो को शुरू करते हैं। तो यहाँ पर मैं आप लोगों को second hand phone को परचेस करने का 10 से 12 प्रोसेस को आप लोगों को इस वीडियो में बताने वाला हूँ। और गाइस वीडियो को लास्ट तक देखना क्योंकि मैं नहीं चाहता हूँ कि आप लोग किसी भी second hand phone को परचेस करने जाएं और आप लोग किसी भी तरीके से उसको परचेस करने के बाद फंस जाएं। तो यहाँ पर मैं बात करता हूँ कि सबसे पहले आप लोगों को क्या चीज़ को टेस्ट करना है। सबसे पहले आप लोगों को उसके डिस्प्ले को चेक करना है। अब यहाँ पर दो कंडीशन है, आप लोग किसी भी फ़ोन को लेने जा रहे हैं तो या तो उसका डिस्प्ले एलसीडी होगा या फिर एमोलेड होगा। तो यहाँ पर मैं सबसे पहले आप लोगों को बताता हूँ कि आप लोग एलसीडी डिस्प्ले को कैसे चेक करेंगे। तो एलसीडी डिस्प्ले के अंदर आप लोग दो से तीन चीज़ को चेक कर सकते हैं। जैसे कि सबसे पहले आप लोग कुछ ऐसे वॉलपेपर लगा दें जो कि वाइट हो या फिर किसी फ़ोन के ऐसे सेटिंग के अंदर चले रहें जहां पर उसका स्क्रीन जो है ऑलमोस्ट वाइट हो, तो उसमें आप लोगों को वाइट और ग्रे स्पॉट नजर आने लगेगा। अगर ऐसा स्पॉट आप लोगों को दिखने लगता है तो आप लोग इस फोन को अवॉइड करें। तो ये तो हो गया गाइस कि आप लोग एलसीडी डिस्प्ले को कैसे चेक करेंगे। लेकिन मैं बात करूं AMOLED Display के बारे में, तो अगर उस फोन में AMOLED Display होगा तो आप लोगों को किन किन चीज़ों को चेक करना है। तो गाइस AMOLED Display के अंदर आप लोगों को सबसे पहली चीज़ को चेक करना है कि उसमें डॉट होता है। तो एमोलेड फ़ोन में आप लोगों को एक प्रॉब्लम देखने के लिए मिलता है कि डेड पिक्सल, यानी कि उसका पूरा डिस्प्ले बहुत अच्छे से काम करेगा, लेकिन उसमें कहीं कहीं पर आप लोगों को ब्लैक डॉट देखने के लिए मिलेगा। तो आप लोग अगर ऐसे फ़ोन को लेने के लिए जा रहे हैं तो आप लोग इस फ़ोन को अवॉइड करें, इस फ़ोन को ना खरीदें। और AMOLED Display के दूसरे प्रॉब्लम के बारे में मैं आप लोगों को बताऊं तो यहाँ पर दूसरा प्रॉब्लम ये है गाइस कि इसके अंदर ब्लिंक का प्रॉब्लम आता है। अगर आप लोगों को किसी भी डिस्प्ले के पार्ट में ब्लिंक देखने के लिए मिल रहा है तो आप लोग गलती से भी ऐसे फ़ोन को परचेस ना करें। अब यहाँ पर मैं बात करता हूँ AMOLED Display के अंदर सबसे बड़ी प्रॉब्लम के बारे में। आप लोगों में से बहुत सारे लोगों को पता होगा कि डिस्प्ले बर्निंग क्या होता है, लेकिन जिन्हें नहीं पता है मैं आप लोगों को बताना चाहता हूँ कि बर्निंग प्रॉब्लम यह है गाइस कि जैसे एग्जाम्पल से मैं आप लोगों को समझाता हूँ कि अभी आप लोगों ने अपने फ़ोन में व्हाट्सएप को ओपन करके रखा है, अब तीन से चार सेकंड तक आप लोगों ने उस स्क्रीन पर स्टे कर लिया। अब जैसे ही आप लोग किसी दूसरे एप्लीकेशन जैसे कि गूगल में जाएंगे, ऐसा लगेगा कि व्हाट्सएप छप गया है गूगल वाले स्क्रीन पर। तो अगर गाइस आप लोगों को ऐसा प्रॉब्लम देखने के लिए मिलता है तो आप लोग ऐसे फ़ोन को कभी भी ना खरीदें। अब यहाँ पर नेक्स्ट बात करता हूँ मैं, यानी कि इसके अंदर पिंक सेट हम लोगों को देखने के लिए मिलता है। आप लोगों को अगर ये प्रॉब्लम देखने के लिए मिलता है तो ये फ़ोन आने वाले दो से तीन दिन या फिर सात से आठ दिन के अंदर में आप लोगों को ये फ़ोन जो है पूरा का पूरा डेड हो जाएगा। अब इसके ऊपर मैंने एक वीडियो बना रखा है, अगर आप लोग उस वीडियो को देखना चाहते हैं तो उस वीडियो का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप लोग वहां से जाकर देख सकते हैं, नहीं तो मैं आई बटन में यहाँ पर दे दूंगा, आप लोग वहां से जाकर चेकआउट कर सकते हैं। तो गाइस अगर आप लोग ऐसे फ़ोन को परचेस कर रहे हैं तो ऐसे फ़ोन से आप लोग दूर रहें। तो ये मैंने आप लोगों को बता दिया कि डिस्प्ले में आप लोग कौन कौन सी चीज़ों को चेक कर सकते हैं। अब यहाँ पर मैं बढ़ता हूँ दूसरे चेक की तरफ, यानी कि आप लोगों को दूसरे नंबर पर क्या चेक करना है। अगर आप लोग एंड्रॉयड फ़ोन परचेस करने जा रहे हैं तो उसमें आप लोगों को एक नंबर देखने के लिए मिलता है star hash zero star hash.
अगर आप लोग इस नंबर को डायल करेंगे तो आप लोगों के फ़ोन में बहुत सारे टेस्टिंग के लिए एक विंडो ओपन हो जाएगा। आप लोग वहां से जाकर जैसे कि आप लोग अपने फ़ोन के डिस्प्ले को चेक कर सकते हैं, रेड ग्रीन ब्लू कलर को चेक कर सकते हैं, या फिर उसके टच को चेक कर सकते हैं, या फिर उसके स्पीकर हो गया, उसका कैमरा हो गया, उसका जितना भी सेंसर उस फ़ोन में लगा हुआ है उन सारे सेंसर को आप लोग इसके अंदर इस नंबर को डायल करके आप लोग चेक कर सकते हैं। अब यहाँ पर मैं बात करता हूँ कि आप लोगों को तीसरे नंबर पर क्या चेक करना है। तो यहाँ पर आप लोगों को देखना है कि आप लोग जिस भी फ़ोन को लेने के लिए जा रहे हैं उसके बॉडी में डेंट पड़ा हुआ है या फिर नहीं। अगर एक्सट्रीम डेंट है, जैसे कि उसमें क्रैक पड़ा हुआ है, तो आप लोग ऐसे फ़ोन को ना लें तो ज़्यादा बेहतर है। अब यहाँ पर मैं बढ़ता हूँ फोर्थ चेकिंग की तरफ, यानी कि नेटवर्क चेकिंग। अब जिस भी फ़ोन को आप लोग लेने के लिए जा रहे हैं उस फ़ोन में आप लोग सिम लगाकर चेक करेंगे कि उसमें नेटवर्क आ रहा है या फिर नहीं। अब इसको और आप लोग वेरिफिकेशन करने के लिए आप लोग इसमें चेक कर सकते हैं, इंटरनेट चलाकर आप लोग कॉल लगाकर चेक कर सकते हैं। जैसे ही आप लोग कॉल लगाएंगे तो आप लोगों के फ़ोन का ईयरपीस, आप लोगों के फ़ोन का स्पीकर, आप लोगों के फ़ोन का माइक, ये सब चेक हो जाएगा। और साथ ही साथ उसमें जो प्रॉक्सिमिटी सेंसर होता है वो भी आप लोग इसके अंदर चेक कर सकते हैं। अब यहाँ पर मैं बात करता हूँ इंटरनेट के बारे में। आप लोग अगर सिम लगा रहे हैं तो उसमें इंटरनेट चलाकर भी देखें। तो ये तो हो गया गाइस कि नेटवर्क चेकिंग आप लोग कैसे करेंगे। अब यहाँ पर से मैं बढ़ता हूँ नेक्स्ट चेकिंग की तरफ, जहाँ पर आप लोगों को चेक करना है कि आप लोग जो फोन भी लेने के लिए जा रहे हैं उसका कैमरा कैसा है। आप लोग यहाँ पर चेक करेंगे सबसे पहले कि उसका फ्रंट कैमरा और बैक कैमरा के अंदर उसका जो लेंस होता है उसमें आप लोग उसमें डस्ट है कि नहीं। अगर उसके लेंस के अंदर डस्ट या फिर मॉइस्चर होगा तो आप लोग ऐसे फोन को ना लें। अब कैमरा में हम लोग दूसरी चीज को चेक कर सकते हैं कि उसके टच फोकस को आप लोग चेक कर सकते हैं। और तीसरी चीज कैमरा के अंदर आप लोग चेक कर सकते हैं, आप लोग वीडियो रिकॉर्डिंग करके आप लोग उसको टेस्ट कर सकते हैं। अब हम लोग बढ़ते हैं नेक्स्ट चीज की तरफ। और गाइस यहाँ से आप लोग हीट को चेक कर सकते हैं कि उस फोन का हीट कैसा है। इस चीज को चेक करने के लिए आप लोग सबसे पहले उसका जो डिस्प्ले ब्राइटनेस है आप लोगों को फुल कर देना है, उसके बाद इन सारी चीजों को चेक करना है ताकि आप लोगों को पता लग सके कि उस फोन का हीट मैनेजमेंट कैसा है। अब यहाँ से मैं नेक्स्ट में बात करता हूँ कि आप लोगों को क्या चेक करना है। तो यहाँ से आप लोग बैटरी बैकअप को चेक कर सकते हैं और बैटरी ड्रेन को चेक कर सकते हैं। अब नेक्स्ट में मैं बात करता हूँ चार्जिंग, फास्ट चार्जिंग और ओटीजी केबल लगाकर। अगर आप लोग जिस भी फोन को लेने के लिए जा रहे हैं तो आप लोग उस फोन को चार्ज करके देखें। अगर वो फोन फास्ट चार्ज हो रहा है तब तो बहुत ही अच्छी बात है, अगर नहीं हो रहा है तो उसका जो चार्जिंग जैक है वो डैमेज हो चुका है, तो ऐसे फोन को आप लोग ना लें तो ज़्यादा बेहतर है, क्योंकि अगर आप लोगों का फोन चार्ज ही नहीं होगा सही से तो आप लोग अपने फोन को यूज कैसे करेंगे। अब यहाँ से नेक्स्ट चीज की तरफ बढ़ते हैं हम लोग कि आप लोग ईयरफोन जैक को चेक करेंगे। अगर आप लोग किसी फोन को लेने के लिए जा रहे हैं, अगर उसमें ईयरफोन जैक है तो आप लोग ईयरफोन लगाकर चेक कर सकते हैं कि उसमें ईयरफोन लगाने के बाद उसका माइक काम कर रहा है या फिर नहीं, या फिर उसका दोनों ईयरपीस काम कर रहा है या फिर नहीं। लेकिन मेक श्योर कि आप लोग जो भी ईयरफोन को लेकर जा रहे हैं वो हंड्रेड परसेंट सही कंडीशन में हो। अब यहाँ से मैं बढ़ता हूँ नेक्स्ट चीज़ की तरफ, यानी कि फिंगरप्रिंट। तो आप लोग इस चीज़ को फिंगरप्रिंट रजिस्टर करके आप लोग चेक कर सकते हैं, फ़ोन को अनलॉक करके चेक कर सकते हैं कि इस फ़ोन का फिंगरप्रिंट सही से काम कर रहा है या फिर नहीं। तो गाइस इतनी सारी चीज़ों को मैंने आप लोगों को चेक करने के लिए बता दिया कि अगर आप लोग second hand phone लेने के लिए जा रहे हैं तो इन सारी चीज़ों को चेक कर सकते हैं। लेकिन अब मैं बात करता हूँ यहाँ पर कि अगर आप लोग सैमसंग का फ़ोन लेने के लिए जा रहे हैं तो आप लोगों को एक एडवांटेज मिलता है कि आप लोग उस फोन के अंदर Samsung Member ऐप को डाउनलोड करके उसके अंदर आप लोग बहुत सारी चीज़ों को चेक कर सकते हैं, जैसे कि डिस्प्ले।
उसका टच हो गया, उसका सेंसर हो गया और भी बहुत सारी चीज़ों को आप लोग चेक कर सकते हैं। तो ये बहुत ही ज़्यादा कमाल का features हो जाता है सैमसंग फ़ोन के अंदर। तो इसके ऊपर मैंने एक वीडियो बना रखा है, अगर गाइस आप लोग उस वीडियो को देखना चाहते हैं तो उस वीडियो का लिंक मैं आप लोगों को डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप लोग वहां से जाकर उस वीडियो को देख सकते हैं। अब यहाँ पर मैं बढ़ता हूँ सबसे लास्ट चीज़ की तरफ, यानी कि सबसे मेन चीज़ कि आप लोग जो भी फ़ोन को परचेस करने के लिए जा रहे हैं तो उस फ़ोन में आप लोग इस चीज़ का ध्यान रखें कि आप लोगों को सेलर ओरिजिनल बिल प्रोवाइड कर रहा है या फिर नहीं। अगर उसके साथ ओरिजिनल बिल नहीं है तो आप लोग उस फ़ोन को कभी भी परचेस ना करें। अब यहाँ पर आप लोगों में से बहुत सारे लोग बोलेंगे कि ओरिजिनल बिल हम लोगों को कैसे पता करना है। तो गाइज इस चीज़ का टेस्ट करने के लिए आप लोग उस फ़ोन के बिल के ऊपर जो I M E I का स्टिकर होता है, अगर ओरिजिनल बिल होगा तो उसके अंदर स्टिकर लगा होगा और उसके अंदर जो डीलर का जो साइन होता है और जो उसमें स्टैंप होता है वो सारी चीज़ों को आप लोगों को ओरिजिनल बिल के अंदर देखने के लिए मिलेगा। और यहाँ पर मैं फिर से आप लोगों को बताना चाहूँगा, अगर आप लोग सैमसंग का फ़ोन परचेस करने के लिए जा रहे हैं तो आप लोग उसका उसी टाइम वारंटी चेक कर सकते हैं। जी हाँ गाइस, ये पॉसिबल है। आप लोग उसके एक्टिवेशन डेट को ऑनलाइन चेक कर सकते हैं। तो इसके ऊपर भी मैंने एक वीडियो बनाया है, अगर आप लोग उस वीडियो को देखना चाहते हैं तो उस वीडियो का लिंक आप लोगों को ऊपर आई बटन में मिल जाएगा और नीचे आप लोगों को डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। आप लोग कहीं से भी जाकर उस वीडियो को देख सकते हैं। तो गाइस अभी मैंने आप लोगों को बता दिया कि आप लोग अगर second hand phone purchase करने के लिए जा रहे हैं तो आप लोगों को किन किन चीज़ों का ध्यान रखना है, किन किन चीज़ों को चेक करना है। अगर इस वीडियो से रिलेटेड आप लोगों का कोई सा भी डाउट रह गया हो तो आप लोग मुझसे कमेंट में पूछ सकते हैं या फिर आप लोग मेरे INSTAGRAM पर आकर आप लोग वहां से मुझे डीएम कर सकते हैं। और गाइस अगर वीडियो और चैनल का कंटेंट पसंद आए तो आप लोग इस वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब भी कर सकते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Good bye.